नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम GoodMorningIndia में। आखिरकार पूरे महाराष्ट्र में अब लॉकडाउन जैसा कर्फ्यू लगाने का ऐलान कर ही दिया गया है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने रात 8 बजे से 30 अप्रैल तक लॉकडाउन के प्रतिबंधों जैसे कर्फ्यू की घोषणा की है। हालांकि mumbai उपनगरीय ट्रेनें और सिटी बसें चलती रहेंगी और आवश्यक सेवाओं में लगे लोगों को छूट दी जाएगी। 14 की रात 8 बजे से पूरे महाराष्ट्र में धारा 144 लगा दी जाएगी। सुबह 7 बजे से 8 बजे तक केवल आवश्यक सेवाएं ही खुली रहेंगी। आपको बता दूं कि क्या खुला रहेगा और क्या बंद रहेगा। केवल आवश्यक सेवाओं के लिए लोकल ट्रेन और बस सेवाएं जारी रहेंगी। पेट्रोल पंप, एसईबीआई से जुड़े वित्तीय संस्थान और निर्माण कार्य जारी रहेंगे। होटल बंद रहेंगे, केवल होम डिलीवरी की अनुमति होगी। सभी प्रतिष्ठान, सार्वजनिक स्थान, गतिविधियां बंद रहेंगी। आवश्यक सेवाओं को छूट दी गई है। सभी पूजा स्थल, स्कूल और कॉलेजेस, निजी कोचिंग क्लासेस, नाई की दुकान, स्पा, सैलून, ब्यूटी पार्लर 1 मई को सुबह 7 बजे तक बंद रहेंगे। सिनेमा हॉल, थिएटर, ऑडिटोरियम्स, मनोरंजन पार्क, जिम, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद रहेंगे। फिल्मों, धारावाहिकों, विज्ञापनों की शूटिंग भी बंद रहेगी। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी दुकानें, मॉल, शॉपिंग सेंटर 1 मई को सुबह 7 बजे तक बंद रहेंगे। सभी गरीब और जरूरतमंद लोगों को अगले एक महीने के लिए 3 किलो गेहूं और 2 किलो चावल उपलब्ध कराया जाएगा। फिल्म इंडस्ट्री को बड़ा झटका लगा है। महाराष्ट्र सरकार ने मंगलवार को घोषणा की है कि coronavirus के मामलों पर रोक लगाने से जुड़े दिशा निर्देशों के तहत बुधवार शाम से राज्य में फिल्मों, टीवी सीरियल और विज्ञापनों की शूटिंग स्थगित रहेगी। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे द्वारा घोषित ब्रेक the chain आदेश के तहत राज्य भर में बुधवार रात यानी कि आज रात 8 बजे से 1 मई सुबह 7 बजे तक निर्देशानुसार प्रभाव में रहेंगे। उत्तराखंड में चल रहे महाकुंभ में आखिर जिस बात का डर था वही हुआ। यहां कोरोना विस्फोट हुआ है। यहां 102 तीर्थयात्री और 20 साधु कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। मेले में कई धार्मिक संगठन के प्रमुखों ने कोरोना टेस्ट कराने से इनकार कर दिया था। नतीजा ये है कि अब मेले में हालात बेहद खराब हो सकते हैं। वहीं इस दौरान कोरोना गाइडलाइंस का पालन नहीं किया जा रहा, ना तो मास्क दिख रहा है और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद की माने तो सोमवार को शाही स्नान के लिए 1 लाख साधु संत जुटे थे। हरिद्वार के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर एस के झा ने बताया कि सरकार द्वारा जारी कोरोना की गाइडलाइंस का उल्लंघन किया गया। सीएमओ ने जानकारी देते हुए कहा कि बीते 24 घंटे में जूना अखाड़ा के 5, 2 निरंजनी अखाड़ा, नाथ और अग्नि के एक एक साधु कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। उन्होंने बताया कि बीते 4 दिनों में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष और निरंजनी अखाड़ा के मुखिया नरेंद्र गिरी समेत 18 साधु कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। सीएमओ ने बताया कि नरेंद्र गिरी की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें एम्स हरिद्वार भेजा गया है। इसके साथ ही देहरादून में रमजान, नवरात्र और विवाह समारोह के मद्देनजर रात के कर्फ्यू का वक्त 10 बजे से बढ़ाकर 10:30 बजे कर दिया गया है। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने मंगलवार को नवरात्र और इन दिनों में पड़ने वाले विवाह समारोह और रमजान को देखते हुए आमजन की सुविधा के लिए रात के कर्फ्यू का वक्त 10 बजे के बजाय 10:30 बजे करने के निर्देश दिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कोरोना पर सभी राज्यों के राज्यपालों से संवाद करेंगे। शाम 6:30 बजे शुरू होने वाली इस बैठक में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू भी मौजूद रहेंगे। देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर इस प्रकार की ये पहली बैठक हो रही है, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी और उपराष्ट्रपति राज्यपाल से संवाद करेंगे। आपको बता दूं कि बड़ा फैसला लिया जा सकता है। हालांकि इससे पहले जब मुख्यमंत्रियों से बात की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, तो ये कहा था कि अभी लॉकडाउन की जरूरत नहीं है, लेकिन पाबंदियां हर राज्य में रहेंगी। लेकिन आज कोई बड़ा फैसला हो सकता है, इस तरह की उम्मीदें लगातार जताई जा रही हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।